नमस्कार दोस्तों, केयूके से संबंधित स्टूडेंट्स के लिए कुछ और ज़रूरी जानकारी, अच्छी खबर है तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। जैसा कि डिजिटल यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट्स के RESULT डिक्लेयर किए जाने का सिलसिला शुरू हो चुका था, उसके बाद स्टूडेंट्स इंतजार कर रहे थे बीटेक वाले कि उनके जो आठवें सेमेस्टर के एग्जाम्स हुए थे उनका RESULT कब तक डिक्लेयर किया जाएगा। तो बीटेक का आठवें सेमेस्टर का डिजिटल यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट्स का यानी कि न्यू सिलेबस वाले स्टूडेंट्स का RESULT डिक्लेयर हो चुका है। जो RESULT है वो आपको दिखा देते हैं, आपको RESULT दिखा देते हैं और साथ ही साथ प्रोसीजर बताएंगे कि आप RESULT कैसे चेक कर सकते हैं। ये जो RESULT आप देख रहे हैं बीटेक के आठवें सेमेस्टर के जो एग्जाम मई 2021 के दौरान कंडक्ट करवाए गए थे उनका न्यू सिलेबस वाले कैंडिडेट का ये RESULT है और जिस कैंडिडेट का RESULT है वो पास हो चुके हैं और उनकी DEGREE भी कंप्लीट हो चुकी है। तो जो भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी RESULT आने से DEGREE कंप्लीट हो चुकी है, सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। तो सभी स्टूडेंट्स RESULT कैसे चेक करेंगे, जो बीटेक के न्यू सिलेबस वाले स्टूडेंट्स हैं वो भी आपको प्रोसीजर बता देते हैं। न्यू सिलेबस वाले स्टूडेंट्स जैसे ही KUK डिजिटल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाएंगे, RESULT सेक्शन में जाएंगे, तो यहाँ पर तो कई दिनों से यही एरर देखने को मिल रहा है कि this page is temporary unavailable. तो स्टूडेंट्स ये सोचेंगे अब RESULT कैसे देखना है, तो उसका भी तरीका आपको बता देते हैं। जैसे ही KUK डिजिटल यूनिवर्सिटी के होम पेज पर आप जाएंगे, वहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टूडेंट लॉगिन का। जैसे ही आप स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे उसके बाद इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। जिन स्टूडेंट्स के पास लॉगिन डिटेल्स हैं वो लॉगिन डिटेल्स एंटर करके लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर आपने डिटेल्स भरनी है, जो भी आपकी रजिस्टर्ड यूजर नेम है जो आपको प्राप्त हुआ होगा और जो पासवर्ड है वो डालें। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पर ये कहेंगे कि उनके पास ना तो यूजर नेम है, ना ही पीआरएन है, ना ही पासवर्ड है। तो क्या करना है ऐसे में, जो फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है ये इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो जानकारियाँ वो आपने भर देनी है। क्या कुछ जानकारियाँ भरनी है, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो भर देना है, फिर उसके बाद जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो भर देनी है, इसके अलावा जो आपका मदर नेम है वो आपने भर के वैलिडेट कर देना है। जिन स्टूडेंट्स के पास पीआरएन या लॉगिन आईडी है लेकिन पासवर्ड याद नहीं है वो भी यही प्रोसीजर इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर जो भी आपके पास डिटेल्स अवेलेबल हैं, चाहे वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो, लॉगिन आईडी हो, पीआरएन हो, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो एंटर करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और उसके बाद मदर नेम, फिर उसके बाद वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसकी लास्ट डिजिट आपको शो की जाएगी। फिर उसके बाद जो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है वो आपने यहाँ पर एंटर करनी होगी। जो भी ईमेल आईडी आपने रजिस्टर करवाई हुई है, कॉलेज में रजिस्टर करवाई है या फिर कोई फार्म भरते वक्त जो आपने कॉलेज में रजिस्टर करवाई थी वही ईमेल आईडी यहाँ पर आपने एंटर करनी है और जो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है उसी का आपने इस्तेमाल करना है। उसके बाद जो आपने रीसेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। रीसेट पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद जो डिटेल्स हैं आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेज दी जाएंगी और उसके बाद जो आप पासवर्ड रीसेट कर पाएंगे। इस प्रोसेस के दौरान आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर ओटीपी भेजे जाएंगे जो कि आपको एंटर करने होंगे। उसके बाद जो आपका पासवर्ड रीसेट करने का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा।
पासवर्ड रीसेट करने के बाद आपको होम पेज पर आकर फिर से स्टूडेंट लॉगिन पर जाना होगा और इस बार जो आपके पास डिटेल्स हैं, यूजर नेम और पासवर्ड, उसके साथ आपने लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे, इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और ऊपर की तरफ जो कैंडिडेट की डिटेल्स हैं वो आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको ए से लेकर जेड तक अक्षर लिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, आर पर क्लिक करना है, यानी कि are for result. जैसे ही आप आर पर क्लिक करेंगे तो आर से जितने भी यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल होंगे वो आपके सामने ओपन हो जाएंगे। Reval, profile correction request, edit profile, view request status और इसके अलावा जो ऑप्शन आपको दिखाई देगा वो होगा RESULT का। जैसे ही RESULT वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, RESULT वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो हो जाएगा। ऊपर की तरफ जो आपको डिटेल्स हैं कैंडिडेट की वो दिखाई देंगे। इसके अलावा इतने सारे जो पॉइंट्स हैं ये लिखे हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपने क्या करना है, एग्जाम इवेंट जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर मई 2021 जैसे ही सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपने कर देना है सर्च पर। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे उसके बाद जो RESULT है आपके सामने शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, RESULT देख पाएंगे आप मई 2021 सेशन का बीटेक का आठवें सेमेस्टर का न्यू सिलेबस वाले कैंडिडेट का RESULT इस तरीके से चेक कर लिया जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर टर्म RESULT स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो पूरा जो डिटेल RESULT है वो आप देख पाएंगे जैसे ही व्यू पर आप क्लिक करेंगे। इस तरीके से इस पूरी प्रोसेस से आप अपना RESULT चेक कर पाएंगे। जिनके पास पहले ही लॉगिन आईडी पासवर्ड है तो वो डायरेक्ट लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के अपना RESULT इस तरीके से चेक कर सकते हैं। उम्मीद है कि अब आप RESULT चेक कर पाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और जिन स्टूडेंट्स ने RESULT चेक कर लिया है वो RESULT चेक करके जरूर बताएं कि आपका RESULT कैसा रहा। जो भी अपडेट्स होंगे आगामी, जो भी अपडेट्स होंगे लगातार आपके साथ शेयर की जाएंगी। ऐसी अपडेट्स पाते रहने के लिए चैनल से जरूर जुड़े रहें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय जरूर दें।